हेलो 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 पास थी। ये वीडियो रिकॉर्डिंग की थी, लेकिन मेरे ख्याल से सेव नहीं हुई थी वो लेक्चर ना, इसलिए वो मैं ट्राई कर रहा था, रिकवर नहीं हुई है। तो ये इंशाल्लाह लगा दिया है, साथ साथ देखता रहूँगा। अच्छा अब हम जाते हैं लेक्चर नंबर थ्री पे। ये लेक्चर नंबर थ्री है हमारा, जिसमें हम कुछ सीखेंगे, न्यू कुछ कंसेप्ट सीखेंगे Python के हवाले से। लेक्चर नंबर थ्री है हमारे पास ये। अब इसमें हम एट फर्स्ट कंप्लीट थ्योरी को देख लेते हैं, उसके बाद कंप्लीट हम प्रैक्टिकल को देखेंगे। अब ये लेक्चर नंबर थ्री है, इसमें जो इम्पोर्टेंट कंसेप्ट्स होते हैं उनको थोड़ा सा हम देख लेंगे। जो Python में इंपॉर्टेंट कंसेप्ट होते हैं, जिस तरह कल मैं आपको बता रहा था कुछ indentation के हवाले से, दूसरा जो variables होते हैं वो हम पढ़ेंगे, variables की जो टाइप्स होती हैं, या इसमें आपके पास क्या होता है, कमेंट्स होते हैं, उनके बारे में हम इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे इसमें। अच्छा, इसकी कुछ आउटलाइंस हैं, उनको अगर आप देख लें कि लेक्चर नंबर थ्री है, इसमें हम समझेंगे कि Python थ्री और Python टू में डिफरेंस विद प्रैक्टिकल। आपको पता है कि हमने पहली क्लास में इसके बारे में पढ़ा था, जस्ट इंट्रोडक्शन किया था क्या क्या डिफरेंस होता है। अब प्रैक्टिकल हम देखेंगे क्या इसमें फ़र्क होता है, इसका कोड हम लिखेंगे। अच्छा, दूसरा ये है कि कमेंट्स, कमेंट्स हम कैसे राइट कर सकते हैं, कमेंट्स का मतलब क्या होता है, कमेंट यूज़ क्यों होते हैं, इसका फ़ायदा क्या होता है, कमेंट को लिखने का तरीक़ाकार क्या है, कितने तरीक़ाकार हैं, उन सब को हम देखेंगे विद प्रैक्टिकल एग्जांपल। दूसरा, प्रोग्राम क्या चीज़ होती है और स्टेटमेंट क्या चीज़ होती है, इनमें क्या डिफरेंस है। टर्मिनेटर क्या चीज़ होती है और टर्मिनेशन हम कैसे टर्मिनेट करते हैं किसी स्टेटमेंट को Python में, तो उस चीज़ के बारे में हम देखेंगे। और दूसरा, what is variable, actually variable क्या चीज़ें होती हैं, इस चीज़ के बारे में हम पढ़ेंगे। और रूल्स टू डिक्लेयर वेरिएबल, कैसे एक वेरिएबल को डिक्लेयर किया जाता है, डिक्लेयर कैसे किया जाता है, ये रूल्स पढ़ेंगे। और असल में डिक्लेरेशन होती क्या चीज़ है और इनिशियलाइजेशन क्या चीज़ होती है, एक्सप्रेशन क्या चीज़ होती है, एंड डिफाइंड वेरिएबल क्या होता है, और दूसरा इसमें टाइप्स ऑफ वेरिएबल कितनी होती हैं, इनके बारे हम इंशाल्लाह पढ़ेंगे। आज का जो लेक्चर है इन मौजू पर होगा और डिटेल से हम एक एक चीज़ को डिस्कस करेंगे और एक programming एग्जांपल भी होगी जिससे हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। अच्छा, first difference between Python two and Python three. अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप Python टू वर्जन यूज़ कर रहे हैं इस वक्त, तो जो Python का जो वर्जन है वो चल रहा है Python पॉइंट अलेवन चल रहा है। लेकिन अगर हम बैकएंड में जाएं Python टू वर्जन अगर कोई इस वक्त बंदा इस्तेमाल कर रहा है, कुछ ऐसे डेवलपर होंगे जो Python टू पे काम कर रहे होंगे, लेकिन बहुत रेयरली होगा। जो भी होता है वो एडवांस Python या एक जो लेटेस्ट वर्जन होता है उस पर काम किया जाता है, उस पर काम करते हैं, तो इसमें ऐसा नहीं होगा। बहरहाल अगर कोई ऐसा प्रोजेक्ट है वो Python टू पे बना गया है तो उसमें अगर हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम लिखेगा या प्रिंट फंक्शन का इस्तेमाल करेगा तो पैराथीसिस लगानी जो होती है उसमें ज़रूरी नहीं होती। लेकिन पैराथीसिस जो होती हैं ये पैराथीसिस Python थ्री में ज़रूरी हो जाती हैं। ये जो आपके पास इनपुट होता है, ये जो ये मेरा पेन काम नहीं कर रहा, पेन टैब का, चलें ट्राई कर लेता हूँ। यहाँ यहाँ पे जो ब्रैकेट्स होती हैं ये ये Python टू में नहीं होती, ये Python थ्री में होती हैं। अच्छा, अब देखें Python थ्री में कैसे होगा। देखें डिफरेंस जो है वो पैराथीसिस का है, और दूसरा ये है कि Python टू में अगर हम डिवाइड करेंगे, जो डिवीज़न का सिंबल होता है, स्लैश होता है, तो उस उसमें हमें एक होल नंबर मिलेगा। जो फ्रैक्शनल पार्ट होगा डेसिमल के बाद जो हमारे पास एक नंबर होता है पॉइंट में, फॉर एग्जांपल ज़ीरो पॉइंट फाइव थ्री, ये नंबर जो होता है ये लॉस हो जाता है Python टू में। दूसरा एक हमारे पास मेथड होता है जिसे हम एक मुकम्मल आंसर लेते हैं आफ्टर डेसिमल भी। लेकिन जो हमारे पास Python थ्री है, अगर ये आप यूज़ करेंगे तो आपको जो बाकी नंबर होता है पॉइंट के बाद वाला फ्रैक्शनल मुकम्मल आपको एक आंसर मिलेगा Python थ्री में, इसमें आपका डेटा लॉस नहीं होगा। अच्छा, दूसरी चीज़ इसमें क्या है, दूसरी चीज़ में यह है कि जो Python टू होता है उसमें अगर हम डेटा लेते थे यूज़र से, आपको पता है कि पीछे क्लासेस में हमने जो कल वाला लेक्चर था उसमें पढ़ा था कि कैसे हम डेटा लेते हैं यूज़र से, तो उसके लिए हमने इनपुट पे बात की थी। लेकिन Python टू में जो हम इनपुट लेते हैं डेटा वो इस तरह कुछ लेते हैं कि उसमें हम लिखते हैं पहले रा और उसके बाद फिर हम लिखते हैं अंडरस्कोर इनपुट। तो ये एक तरीक़ाकार होता है Python टू में। लेकिन ये जो Python थ्री होता है उसमें सिर्फ हम इनपुट लिखते हैं, जो इस केस में दिखाया गया है। Python थ्री में सिर्फ हम इनपुट मेथड यूज़ करते हैं, इसमें रा हम नहीं लिखते। तो ये कुछ फ़र्क हैं Python टू में और दूसरा आपके पास जो Python थ्री होता है। अच्छा, नेक्स्ट भी हम इसमें देखते हैं क्या डिफरेंस है। मज़ीद इसमें डिफरेंस ये है कि अगर हमने कुछ नंबर को जनरेट करना है, मीन्स के आपके पास एक प्रॉब्लम है, आप नंबर को जनरेट करना चाहते हैं, पेन मेरा काम नहीं कर रहा, पेन टैप का। बहरहाल नंबर आप जनरेट करना चाहते हैं वन से लेकर वन हंड्रेड तक, तो उसके लिए हम रेंज फंक्शन यूज़ करते हैं। अगर आप यूज़ कर रहे हैं Python टू तो आपको ये फंक्शन यूज़ करना पड़ेगा एक्स रेंज। अगर आप Python थ्री का इस्तेमाल कर रहे हैं तो उसके लिए रेंज फंक्शन यूज़ करना पड़ेगा। तो ये डिफरेंस है। आ, इसका प्रैक्टिकल हम देखेंगे। आ, मैं कहता हूँ कि प्रैक्टिकल इसका देख लें, साथ साथ क्लियर भी होता जाएगा। चलो अभी मैं वी एल कोड खोलता हूँ। इसमें वी एल कोड को ओपन करने के बाद मैं इसको आ, एक फ़ाइल क्रिएट करता हूँ। उसके बाद फिर सेव करता हूँ न्यू फाइल को, और ये जो होगा Python हमारे पास इस फोल्डर में रखा था कंप्लीट Python सोर्स कोड। अब यहाँ पे मैं दे देता हूँ लेक्चर ये थ्री है डॉट पी वाई। अच्छा ये हो गया, यहाँ पे फाइल हमारी सेव हो गई लेक्चर थ्री के नाम से। अब मैंने क्या करना है, अब करना ऐसा है कि एक ले लेता हूँ प्रिंट हेलो। अब देखें ये जो एक प्रिंट स्टेटमेंट है ये Python थ्री की है। अगर हम यहाँ पे यूज़ करते हैं ये जो syntax है, ये syntax है आपके पास Python टू वर्जन का, लेकिन ये देखें अंडरलाइन शो कर रहा है, रेड लाइन, कि हम जो यूज़ कर रहे हैं वो Python थ्री इस वक्त यूज़ कर रहे हैं। तो इसलिए आपको पैरेंथेसिस एक प्रॉपर syntax लिखना पड़ेगा। अच्छा इसमें देखें हमारी जो फाइल है वो उसकी लोकेशन को फर्स्ट ऑफ ऑल देखें, क्योंकि हम इस फाइल को एग्जीक्यूट करना चाहते हैं। इस फाइल को एग्जीक्यूट करना चाहते हैं, इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, लोकेट करना पड़ेगा अपनी जो फाइल होती है। लेकिन इस वक्त मैं सी पार्टीशन में हूँ, मुझे जाना पड़ेगा ई पार्टीशन में, तो बैक आना पड़ेगा सी डी टू डॉट और enter, two dot enter, two dot enter, E press करें, कोलन प्रेस करें, प्रेस इंटर प्रेस करें। उसके बाद सी डी लिखें, फिर मैनेजमेंट का फोल्डर है, उसके बाद सी डी फ्रीलांसिंग का फोल्डर है, उसके बाद सी डी अर्निंग का फोल्डर है, सी डी ऑनलाइन पेड कोर्स का एक फोल्डर है, सी डी ऑनलाइन टीचिंग का एक फोल्डर है, सी डी कंप्लीट Python का एक फोल्डर है, और उसके अंदर सोर्स कोड का फोल्डर है, और उसके बाद एक और हमारे पास फाइल पड़ी है lecture three dot P Y. Press enter करता हूँ तो ये देखें जो एक प्रिंट के अंदर जो हमने एक स्ट्रिंग लिखी वो डिस्प्ले हो रही है। अच्छा दूसरा इसमें यह है कि print two five divide by two for example, तो इसमें क्या आंसर मिलेगा, तो आप देख सकते हैं टू पॉइंट फाइव। अगर ये Python टू वर्जन होता चलें सही है। अच्छा तकरीबन एक दो मिनट जो मैंने बात की है वो मैं आपको रिपीट कर देता हूँ क्या मैंने बोला इसमें। इसमें ये देखा कि जो हमारे पास फ़ाइल होती है इसका कैसे हम एक्सेस ले सकते हैं। तो ये तो हमने पहले पढ़ लिया था कि आप सी डी कमांड के ज़रिए से ले सकते हैं। हम्म, हम्म, अब कैसे इसमें जाएंगे, अब ये कमांड मैंने रिपीट की है, यानी कि जो इनिशियल था मैं इस लोकेशन पे था, यहाँ पे था, डॉक्यूमेंट के फोल्डर में था, तो मैं सी डी मैंने लिखा, टू डॉट लिखे तो मैं बैक में आ गया, फिर सी डी टू डॉट लिखे तो फिर बैक में आ गया। अब इस तरीके से मैं वापस आ गया ई पार्टीशन में, क्योंकि मेरी जो लेक्चर थ्री फाइल है ये ई पार्टीशन में पड़ी है, इसलिए सी से निकल के मैं ई में चला गया। ई में जाने के लिए ई लिखना पड़ेगा, कोलन प्रेस इंटर, ई में आ जाएंगे। फिर फोल्डर का नाम जो पहला है सी डी फोल्डर का नाम, फिर प्रेस इंटर, फिर फोल्डर का नाम सी डी लिखने के बाद फोल्डर का नाम और फिर इंटर प्रेस करेंगे। तो इस तरीके से आपने देखना है अपने एड्रेस को कि हमारी फ़ाइल कहाँ पे पड़ी है। तो लास्ट पे जब पहुँचेंगे तो आपको लिखना पड़ेगा Python, अगर फाइल को एग्जीक्यूट करना है तो Python और फाइल का नाम, प्रेस इंटर, और जो कुछ फाइल में होगा वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो ये एक इस चीज़ के बारे हमने पढ़ा है। अच्छा, दूसरा इसमें मैं आपको ये बता रहा था कि ये जो हमारे पास Syntax है ये Python थ्री का है। अगर Python टू का होता तो उसमें पैरेंथेसिस का हम इस्तेमाल नहीं करते, जिसे हम छोटी ब्रैकेट कहते हैं, उसका इस्तेमाल हम Python थ्री में करते हैं, Python टू में नहीं करते। अभी भी आप, आप ऐसा करें कि कोई अगर सोर्स कोड आपको मिलता है, पुराना सोर्स कोड, तो उसमें आप चेक करेंगे जो प्रिंट होगा, प्रिंट स्टेटमेंट, उसमें ये पैरेंथेसिस नहीं होंगे, Python थ्री में ये होंगे। अच्छा, ये है दूसरा हमारे पास प्रिंट फाइव डिवाइड बाई टू, इसका आंसर आता है टू पॉइंट फाइव। ये Python थ्री ऐसा देगा। अगर Python आप टू वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो उसमें आपको रिजल्ट मिलेगा ओनली टू, ये इसमें डेटा आपका लॉस हो जाता है। लेकिन दूसरा मेथड है जिसमें हम डबल स्लैश यूज़ करें तो डेटा आपको प्रॉपर मिलता है, लेकिन फिर भी उसको चेक करना पड़ेगा, मैंने उसको चेक नहीं किया। तो बहरहाल ये एक डिफरेंस है जो हम इसको देख रहे हैं। दूसरा ये है कि अगर आपने नंबर को जनरेट करना है, फॉर एग्जांपल प्रिंट वन से लेकर टेन तक, तो रेंज वन से लेकर वन से लेकर टेन तक जो लास्ट नंबर होता है उसमें आ, हमेशा एक नंबर को माइनस किया जाता है, इसका Syntax ऐसा होता है। तो यहाँ पे मुझे लिखना पड़ेगा अलेवन। अब मैं इसी को प्रिंट करता हूँ तो ये ऐसा आ रहा है, आ, मुझे यहाँ पे फॉर लूप लगानी पड़ेगी, थोड़ा सा एडवांस हो जाएगी ये चीज़, लेकिन देख लें एक minute. For I in range function, वन। आप सिर्फ रेंज फंक्शन का इस्तेमाल देखें, बाकी फार को छोड़ दें, इनको छोड़ दें, वो जब टाइम आएगा तो हम उसको कवर कर लेंगे। आप प्रिंट मैं करता हूँ आई। इसमें एक चीज़ आपने सिर्फ नोट करनी है, क्या नंबर जनरेट कर रहा है या नहीं कर रहा। देखिए नंबर को जनरेट कर रहा है, यानी कि वन से लेकर ये टेन तक नंबर को जनरेट कर रहा। अब ये जो रेंज फंक्शन है ये यूज़ होता है, इसको आपने रेंज प्रोवाइड करनी होती है, स्टार्टिंग नंबर और एंडिंग नंबर, और उसके बाद जो स्टेप होता है यानी कि कितना फासला होना चाहिए एक नंबर के दरमियान। बाय डिफ़ॉल्ट वन होता है, अगर आपने टू लिख दिया तो इस तरह होगा वन थ्री फाइव सेवन, यानी कि दो नंबर का फ़र्क आएगा। यहाँ पर देखें फाइव सेवन नाइन, ये इस तरह आपको डिस्प्ले होगा। ऊपर जाएँ तो आपको आ, मिलेगा, यानी कि वन से शुरू होगा, थ्री फाइव सेवन नाइन इस तरह शो हो रहा है। तो ये हो गया। अच्छा उसके बाद क्या है, ये चीज़ है कि अगर ये Python थ्री होता है तो यहाँ पे सिर्फ हम लिखते हैं एक्स रेंज लिखते हैं, तो यहाँ पे ये आपको एरर दे रहा है क्योंकि ये Python थ्री इंस्टॉल है हमारे सिस्टम में, तो इसलिए ये थोड़ा बहुत फ़र्क है Python टू में और Python थ्री में। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो डिफरेंस है वो हमने डिस्कस कर लिया। चलिए अब हम देखते हैं मज़ीद क्या है। हाँ, दूसरा ये था रॉ इनपुट और इनपुट। इनपुट के बारे डिटेल से हम पढ़ चुके हैं कल, आ, बस आपको पता होना चाहिए कि रॉ अंडरस्कोर इनपुट यूज़ करते हैं Python टू में। तो ये मेन डिफरेंस है जो आपको पता होना चाहिए। और दूसरा है कमेंट्स के बारे। कमेंट के बारे हमने देखना है कि कमेंट कहाँ पे यूज़ होते हैं और क्यों यूज़ किए जाते हैं। अच्छा, first of all comments, comments होते क्या चीज़ है, नो कंपाइल। जैसे हम Python का कोड लिखते हैं तो इसमें कंपाइलेशन होती है, Python की कंपाइलेशन होती है, या कोई भी आप लैंग्वेज में कोड लिखें, सी प्लस प्लस है या सी है, पी एच पी है, कोई भी आपके पास programming language है तो उसको कंपाइल किया जाता है, क्योंकि वो हमारे पास जो होता है हाई लेवल लैंग्वेज में होता है, हाई लेवल लैंग्वेज में होता है, उसको लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए कंपाइलर जो एक किस्म का सिस्टम सॉफ्टवेयर होता है वो ट्रांसलेट करता है हमारे हाई लेवल लैंग्वेज को लो लेवल लैंग्वेज में, ताकि कंप्यूटर उसको समझ सके। तो जो हमारे पास कमेंट्स होता है, कमेंट को कंपाइल नहीं किया जाता क्योंकि वो एक्चुअल कोडिंग नहीं होती। अच्छा, ये डेवलपर के लिए होता है, not for the user. First करें आपने ये इतना सा कोड लिखा है, इस कोड को आप एक्सप्लेन करना चाहते हैं कि ये कोड इसलिए बनाया गया है, इस कोड की आप वजाहत कर सकते हैं, ये कोड फ़लाँ डेवलपर ने बनाया, तो ये जो बातें होंगी ये कमेंट्स में आएंगी क्योंकि ये एक्चुअल एक कोड नहीं होता। आ, और इस तरीके से जो चीज़ें आप लिखेंगे एक्स्ट्रा, आप अपने कोड को जब वजाहत से बयान करेंगे कि ये कोड ऐसे काम करता है, इसका तरीकाकार ये है, या ये कोड फ़लाँ डेवलपर ने बनाया, तो वो जो होगा वो कमेंट की कैटेगरी में आएगा। कमेंट्स उसको बनाएंगे ताकि कोई एरर ना दे। कमेंट नहीं बनाएंगे तो एरर जनरेट करेगा। दूसरा ये है, ये डेवलपर के लिए होता है, यूज़र के लिए नहीं होता, आ, क्योंकि यूज़र इसको नहीं देख सकता कमेंट को। जो डेवलपर होता है, जो वेबसाइट बना रहा होता है, कोई सॉफ्टवेयर बना बना रहा होता है, तो वो कमेंट को रीड भी कर सकता है, चेंज भी कर सकता है, ऐड भी कर सकता है, लेकिन यूज़र की एक्सेस नहीं होती, यूज़र के लिए वो नहीं होता। यूज़र सिर्फ एप्लीकेशन का इस्तेमाल करता है।
अच्छा, to write extra about code, आप अपने कोड की वजाहत कर सकते हैं, कोड को एक्सप्लेन कर सकते हैं, कोड, ये कोड मैंने क्यों लिखा, इसका मकसद क्या है, ये कैसे काम करेगा, ये जो एक्सप्लेनेशन होगी कोड की वो कमेंट्स में आएगी। दूसरा ये है कि to give extra information about the code, वही चीज़ मेंशन कर दी मैंने। क्या फ़ायदा होगा, ईजी टू अंडरस्टैंड। फ़र्ज़ करें आपने कोड लिख दिया लेकिन कमेंट यूज़ नहीं किया आपने, तो जो जूनियर डेवलपर होंगे उनके लिए डिफ़िकल्ट होगा कि ये कोड कैसे काम करता है, ये कोड क्यों लिखा गया है। अब अगर आपने अपने कोड की वजाहत की है, आपने अपने कोड के बारे में मज़ीद लिखा कि ये कोड इसलिए बनाया गया है कि इसका काम ये है, ये फ़लाँ डेवलपर ने बनाया, उसकी यानी कि आप एक्सप्लेन करें, वजाहत करेंगे कोड, तो वो ईजी टू अंडरस्टैंड बन जाएगा एक जूनियर डेवलपर के लिए, और अच्छा भी लगेगा क्योंकि हर एक कोड की, हर एक लाइन की एक प्रॉपर तरीके से उनने हेडिंग दी होगी। <coughs> दूसरा इसमें यह है कि आप अगर चाहते हैं कि हमारा जो एक सोर्स कोड है, फ़र्ज़ करें कि ये हमारे पास एक कोड है प्रिंट और कोई चीज़ मैं डिस्प्ले करना चाहता था, आप चाहते हैं कि ये जो एक लाइन है ये एग्जीक्यूट ना हो, तो इसको हम कमेंट बना देते हैं। इस तरीके से कोई भी हमारे पास कोड हो, हम चाहते हैं कि ये फ़लाँ कोड को हम रिमूव भी नहीं करना चाहते और एग्जीक्यूट भी नहीं करना चाहते, तो उसके लिए हम उस कोड को कमेंट बना देते हैं ताकि वो कोड हमारा एग्जीक्यूट ना हो। अच्छा, ये है। दूसरा है हमारे पास टाइप्स हैं कमेंट की, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ यहाँ से ताकि क्लियरली नज़र आए आपको। अच्छा भाई, सिंगल लाइन कमेंट होता है, दूसरा आपके पास होता है multi line comment. Single line जो कमेंट होता है यानी कि आपका जो, आपकी जो लिखाई है, आपकी जो वजाहत है इतनी छोटी है कि एक लाइन पर ख़त्म हो जाती है, तो उसके स्टार्ट में सिर्फ आपको हैश लगाना पड़ेगा। जब हैश लगा लेंगे तो वो जो एक लाइन होगी वो कमेंट बन जाएगी। जैसे आप यहाँ पे लगा लें तो ये कमेंट बन जाएगी और इसको फिर एग्जीक्यूट नहीं किया जाएगा, कंपाइलर इसको फिर कंपाइल नहीं कर सकेगा। तो ये होता है हमारे पास कमेंट जो एक सिंगल लाइन पे मुश्तमिल हो। दूसरा मल्टी लाइन कमेंट है जिसके लिए आपको ट्रिपल कोटेशन लगाने पड़ते हैं, ट्रिपल कोटेशन स्टार्ट में और ट्रिपल कोटेशन एंड में, तो फिर जाके ये जो आपके पास होता है आ, कोई भी लिख सकते हैं, यानी कि एक पैराग्राफ लिख सकते हैं, एक से ज़्यादा लाइंस लिख सकते हैं, तो वो सारे का सारा आपका किस में आ जाएगा, एक मल्टी लाइन कमेंट में आ जाएगा। चलें अभी मैं इसको देखता हूँ विजुअल स्टूडियो कोड में कि कमेंट कैसे आप राइट करते हैं। अच्छा, ये हमारे पास वही फाइल है, मैं यहाँ पे लिखना चाहता हूँ एक सिंगल लाइन कमेंट के लिए हैश लगाएंगे, this is the output function. मैं यहाँ पे लिखता हूँ this is the division, division operation.
मैं यहाँ पे लिखता हूँ it will generate number from one to nine, one to nine having difference of two number. So uh, इसी तरह आप क्या कर सकते हैं, अपने कोड की वजाहत कर सकते हैं कमेंट में। फ़र्ज़ करें कि आप ये चाहते हैं कि ये जो लाइन है ये एग्जीक्यूट ही ना हो, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपली इससे पहले आपको एक हैश सिंबल लगाना पड़ेगा, तो ये जो लाइन होगा एक कोड ये रन नहीं होगा। एग्जीक्यूट करते हैं इसको और आपको भी नज़र आएगा इसमें हेलो के बाद फ़ौरन हमारी जो सीरीज़ है एक जनरेशन वो शुरू हो गई है। हेलो के बाद इसका जो आंसर है वो डिस्प्ले नहीं करा रहा। तो ये हमारे पास होता है कि आप किसी कोड को आप स्टॉप भी कर सकते हैं उसकी एग्जीक्यूशन। दूसरा मल्टी लाइन कमेंट के लिए ट्रिपल कोटेशन लगाते हैं आप, ट्रिपल कोटेशन लगाते हैं। ये जो ट्रिपल कोटेशन होती है इसके अंदर जो कुछ भी आप लिखें ये सारे का सारा एक कमेंट होगा, ये डिस्प्ले नहीं होगा, कंसोल में डिस्प्ले नहीं होगा और ना आपको कोई एरर देगा। तो इस तरीके से ये काम करेगा। तो ये था हमारे पास कमेंट्स के बारे में। कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, वरना हम नेक्स्ट मूव होते हैं। ठीक जा रहा है जी जी। अच्छा, मज़ीद जो हमारे पास है प्रोग्राम, प्रोग्राम क्या होता है, ये हमारे पास होता है सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस। अब एक जो प्रोग्राम होता है उसमें एक से ज़्यादा इंस्ट्रक्शन हो सकती हैं। जो एक कम्बिनेशन होता है इंस्ट्रक्शन का, आप देखें एक प्रोग्राम हमारे पास है उसमें एक दो नंबर को ऐड करेगा। फ़र्ज़ करें एक हमारे पास इंस्ट्रक्शन है वो एडिशन की इंस्ट्रक्शन है, उसमें दो नंबर को ऐड किया जाएगा। दूसरी हमारे पास फ़र्ज़ करें कि एक इंस्ट्रक्शन है वो दो नंबर को सब्ट्रैक्ट करेगी। दूसरा हमारे पास मल्टीप्लिकेशन के लिए एक इंस्ट्रक्शन है, दो नंबर को मल्टीप्लाई करेगी। अब देखिए इसमें एक से ज़्यादा इंस्ट्रक्शन है, हम इसको कह सकते हैं कि ये हमारे पास एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन है। तो ये सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन जो है इसे कहते हैं ये एक हमारे पास प्रोग्राम है। ये प्रोग्राम जो होता है प्रोवाइड किया जाता है कंप्यूटर को according to that instruction computer able to do work. यानी कि जैसे हम ये प्रोग्राम इंस्टॉल करेंगे कंप्यूटर पे या कंप्यूटर को प्रोवाइड करेंगे तो कंप्यूटर अंडरस्टैंड कर लेगा कि मैंने क्या करना है, मैंने एडिशन करनी है दो नंबर की, सब्ट्रैक्शन करनी है, मल्टीप्लिकेशन करनी है। तो इस सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन को हम सॉफ्टवेयर भी कह सकते हैं या एक प्रोग्राम भी कह सकते हैं। That set of instruction called program. With program computer understand that what to do and how to do, यानी कि इस इसकी मालूमात मिल जाती है, क्या करना है कैसे करना है, सारी जानकारी उसको मिल जाती है। Computer program can be written using programming language. Computer का जो प्रोग्राम होता है एक लैंग्वेज में किया जाता है, वो हमारे पास जो अमूमन हम यूज़ करते हैं हाई लेवल लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं, जिस तरह सी, सी प्लस प्लस, Python, इनका हम इस्तेमाल करते हैं। तो ये हमारे पास था प्रोग्राम। स्टेटमेंट क्या चीज़ होती है? स्टेटमेंट इज़ कंप्लीट एक्शन को हम स्टेटमेंट कहते हैं। जिस तरह हमारे पास है भाई ए equal to three. अब एक हमारे पास वेरिएबल है, उसकी वैल्यू थ्री है, ये एक वन एक्शन है। अब ए प्लस बी ये एक दूसरी स्टेटमेंट है, और प्रिंट ए प्लस बी ये कोई तीसरी स्टेटमेंट है। इसमें हमने एडिशन की, इसमें हमने डिस्प्ले किया। तो ये यानी कि जिस तरह इंग्लिश की लैंग्वेज में हम बोलते हैं सेंटेंस के बारे बोलते हैं, यानी कि सेंटेंस जिसमें एक मुकम्मल बात आ जाए, जिसमें एक वाज़ेह बात आ जाए। तो स्टेटमेंट में भी a series of bits, collection of bits को हम एक स्टेटमेंट कहते हैं। अब देखिए एक स्टेटमेंट है, एक्चुअली ये एक इंस्ट्रक्शन है जो एक प्रोसेसर के पास जाएगी। असल में जो एक इंस्ट्रक्शन होती है उसे हम कहते हैं it is a collection of bits. Zero one के फॉर्म में हमारा डेटा जाता है ना प्रोसेसर के पास। दूसरा ये we have to separate a statement using semicolon on single line, कि हर स्टेटमेंट के एंड पे जिस तरह एक इंग्लिश का सेंटेंस होता है और जैसे सेंटेंस हमारा ख़त्म होता है तो एंड पे हम फुल स्टॉप लगा देते हैं, तो ये एक निशानी होती है। अब स्टेटमेंट के लिए हम आखिर पे क्या लगाते हैं, एक सेमी कॉलन लगाते हैं, कोई भी programming language हो। लेकिन कुछ ऐसी programming language है जिसमें आपको लाजमी सेमी कॉलन देना पड़ता है, और कुछ ऐसी लैंग्वेज है जिसमें ऑप्शनल होता है। तो मुख्तलिफ केसेस होते हैं, जिस तरह सी, सी प्लस प्लस, इसमें बहुत ख्याल करना पड़ता है, लेकिन Python में इस चीज़ को इग्नोर किया जाता है। Statement are similar a sentence in English. Statement may contain variable, variable हो सकते हैं जिस तरह इस केस में है। इनपुट आउटपुट फंक्शन, जिस तरह यहाँ पे आउटपुट है, इनपुट के लिए आप इनपुट फंक्शन भी यूज़ कर सकते हैं, जिस तरह इनपुट है आप कोई चीज़ लें यूज़र से, कोई मेथड भी हो सकता है। अच्छा, स्टेटमेंट एग्जांपल, ये हमारे पास एग्जांपल है, आपको मैंने पहले भी बता दिया है। ये एक वेरिएबल है जिसमें ये वैल्यूज़ हैं, इसको हम ये कोई और स्टेटमेंट को हम डिस्प्ले कर रहे हैं हाउ आर यू, और ये नेम की वैल्यू डिस्प्ले होगी, एज की वैल्यू डिस्प्ले होगी। अच्छा, उसके बाद टर्मिनेटर या सेपरेटर, कि Python में there is separator use to separate statement to each other, कि एक फ़र्ज़ करें कि आपने क्या किया कि एक हमारे पास स्टेटमेंट है और दूसरी ये स्टेटमेंट है दूसरी लाइन पे, ये एक स्टेटमेंट और दूसरी ये हमारे पास स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट है। अब हम चाहते ये हैं कि दोनों स्टेटमेंट एक ही लाइन पर आ जाएं, दोनों स्टेटमेंट एक ही लाइन पर आ जाएं, तो उसके लिए क्या किया जाएगा, सेमी कॉलन यूज़ किया जाएगा दो स्टेटमेंट के दरमियान। अगर सिंगल है तो यहाँ पे लगाना ज़रूरी नहीं होता, यहाँ पे स्टेटमेंट लगाना ज़रूरी नहीं होता। अगर ए दोनों स्टेटमेंट को एक लाइन पर लगा रहे हैं तो उसके दरमियान एक सेमी कॉलन आपको देना पड़ेगा। We can write multiple statement on the single line हम लिख सकते हैं, लेकिन दरमियान में सेपरेट करने के लिए आपको सेमी कॉलन लगाना पड़ेगा। जिस तरह आप देख सकते हैं एक सेमी कॉलन फिर दूसरा एक स्टेटमेंट आ रहा है, एरर फ्री होगा। अगर ऐसा करेंगे तो आपको एरर मिलेगा अगर आपने सेपरेट नहीं किया तो। तो ये हमारे पास सेपरेशन भी होती है Python में। अच्छा जी, There is no need to use termination in Python कि टर्मिनेटर जो हमारे पास होता है सेमी कॉलन यूज़ होता है एज ए टर्मिनेटर, तो Python में इसका यूज़ नहीं किया जाता। और जिस तरह आप देख सकते हैं एक वेरिएबल है उसकी वैल्यू 45 है, बी वेरिएबल है उसकी वैल्यू 50 है, तो इसमें देखें कोई सेमी कॉलन नहीं है, जिस तरह हम सी सी प्लस प्लस में यूज़ करते हैं। अनदर programming language में जिस तरह सी प्लस प्लस है, ये इसकी मिसाल है, आपको क्या करना पड़ता है, सेमी कॉलन लगाना पड़ता है। जिस तरह ये स्टेटमेंट के एंड पे लगाया, इन variables डिक्लेरेशन इनिशियलाइजेशन के एंड पे आपने लगाया, लेकिन इस तरह आपको Python में करने की ज़रूरत नहीं होती। चलो ये कुछ था, अब मज़ीद कुछ देख लेते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में। अच्छा, इसमें आ, हमारे पास फ़र्ज़ करें एक स्टेटमेंट है हेलो, इसको हम कर देते हैं कमेंट। अब जैसे सारे कमेंट करूँगा तो ये सारा कमेंट बन जाएगा और कोई भी एग्जीक्यूशन नहीं होगी, कोड हमारा साफ़ होगा। जैसे आउटपुट राइट करेंगे तो कुछ भी डिस्प्ले नहीं होगा, सिर्फ हेलो डिस्प्ले होगा, नाइस स्टेटमेंट डिस्प्ले होगी। अब एंड पे सेमी कॉलन मैंने लगा दिया तो ये इसको इग्नोर करना चाहिए आपको। देखें इसको सही प्रॉपर वो शो नहीं कर रहा। अब जैसे फ़र्ज़ करें कि दूसरी स्टेटमेंट मैं ऐड करना चाहता हूँ, फ़र्ज़ करें अब मैंने सेमी कॉलन को रिमूव कर दिया तो कोई एरर नहीं है। अब फ़र्ज़ करें कि मैं दूसरी स्टेटमेंट यहाँ पे लिखना चाहता हूँ वर्ल्ड। अब यहाँ पे देखना कि क्या करता है, देखें Syntax एरर है। अब दो स्टेटमेंट को एक लाइन पर लिख रहा हूँ तो उसके लिए एक स्टेटमेंट के बाद आपको सेमी कॉलन लगाना पड़ेगा। अब देखें अब कोई एरर नहीं आ रहा। तो ये चीज़ होती है, ये है सेपरेशन। और अगर एक स्टेटमेंट के बाद हम कोई चीज़ लिखते हैं, यानी कि लास्ट पे कोई भी चीज़ है, लास्ट पे जब हम पुट करते हैं तो ये हमारे पास टर्मिनेशन होता है, टर्मिनेट कर रहे हैं हम स्टेटमेंट को। लेकिन Python में टर्मिनेशन यूज़ नहीं होती, सेपरेशन यूज़ होती है कि हम स्टेटमेंट को एक दूसरे से सेपरेट करते हैं उस वक्त जब एक लाइन पर हम लगा रहे हों स्टेटमेंट को। तो ये चीज़ हमने पढ़ी है। दूसरा हमारे पास देखें एक से ज़्यादा स्टेटमेंट है, इसको हम एक प्रोग्राम भी कह सकते हैं। ये हमारे पास एक प्रोग्राम है, इसमें एक ज़्यादा स्टेटमेंट्स हैं। अब ये एक, एक स्टेटमेंट है जो हेलो प्रिंट करेगी, ये दूसरी स्टेटमेंट है जो डिवीजन शो करेगी। तो इस तरह ये हमारे पास सेट ऑफ स्टेटमेंट है और इसे हम एक प्रोग्राम भी कह सकते हैं। तो ये है हमारे पास आ, ये चीज़ है। नेक्स्ट हमने देखना indentation के बारे देखना है। Indentation के कुछ एग्जांपल्स भी मैंने यहाँ पे लिखी हैं। Indentation को देख लेते हैं, आ, उसके बाद मैं आपको थोड़ा सा टाइम देखूँ दूंगा, आप थोड़ा सा इसको ओवरव्यू कर लेना। अच्छा, अब हमारे पास indentation के हवाले से कुछ जो थ्योरेटिकल कंसेप्ट हैं, कल भी मैंने आपसे डिस्कस किया था indentation के बारे में। असल में indentation में ये होता है कि एक प्रॉपर आपको डिस्टेंस रखना पड़ता है, स्टार्टिंग लाइन से एक डिस्टेंस रखना पड़ता है, यानी कि आपका जो सॉफ्टवेयर है यहाँ से शुरू हो रहा है, यहाँ से शुरू हो रहा है, तो यहाँ से जो आपकी स्टेटमेंट आप लिखेंगे तो एक प्रॉपर डिस्टेंस होना चाहिए, यानी कि इस हिसाब से आपकी स्टेटमेंट होनी चाहिए। अगर जैसे फ़ौरन एक स्पेस दे दिया तो आपको यहाँ पे एरर मिलेगा। फ़र्ज़ करें कि ये आपका सॉफ्टवेयर ऐसे जा रहा है आईडी, अब यहाँ से यहाँ से आपका एक ब्लॉक शुरू हो रहा है फ़र्ज़ करें, तो इस केस में आपको स्टेटमेंट यहाँ से शुरू करनी चाहिए वन टैब के बाद। तो इस तरीके से अगर आपने फ़ौरन गलती कर दी, आगे कर दिया या पीछे कर दिया तो आपको एरर मिलेगा। एक ब्लॉक के अंदर कोई भी ब्लॉक आप क्रिएट करना चाहते हैं तो उसमें जो indentation होती है उसको मेंटेन रखना पड़ता है। अभी एग्जांपल आ जाएंगे तो आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। Indentation means a properly distance between statement. Statement के दरमियान जो एक डिस्टेंस होता है उसको प्रॉपरली आपने मैनेज करना होता है। Using indentation we can make a specific block of code. यानी कि फ़र्ज़ करें कि हमारे पास एक इफ़ स्टेटमेंट है, इफ़ स्टेटमेंट है, यहाँ पे कॉलन लगाएंगे। आप जो इफ़ स्टेटमेंट के अंदर स्टेटमेंट आप लिखेंगे तो उसको प्रॉपर आप एक indentation रखेंगे, यानी कि वन टैब का डिस्टेंस आपको देना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखें इस तरह ब्लॉक चलेगा। जो आप जहाँ से स्टेटमेंट लिखेंगे तो उसका आपको ये करना पड़ेगा, सॉरी चलें ठीक हो गया, ठीक है। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, indentation का ख्याल रखना पड़ेगा। एक स्पेसिफिक ब्लॉक को क्रिएट करने के लिए आपको indentation का ख्याल रखना पड़ता है। प्रैक्टिकल पे आपको समझ आ जाएगी इस चीज़ की। अच्छा, we can not make a, hello जी, क्या करें आप जी, we can not make a group of statement using curly braces in function loop. अब देखें जो सी प्लस प्लस होती है, सी होती है, पी एच पी होती है, सी शार्प होती है, उसमें अगर आप ब्लॉक क्रिएट करते हैं तो उसके लिए हम क्या करते हैं, curly braces start, curly braces close. अब यहाँ पे अपनी मर्ज़ी से हम स्टेटमेंट लिखते हैं, उनका indentation ठीक हो गलत हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये बात कर रहा हूँ पी एच पी की, सी प्लस प्लस की, सी की, इसकी बात कर रहा हूँ। लेकिन जो Python होता है इसमें आपको प्रॉपर एक डिस्टेंस के साथ, एक प्रॉपर डिस्टेंस के साथ आपको स्टेटमेंट लिखनी पड़ती है। But we will use a proper indentation to make group of statement. कि indentation के ज़रिए से हम ब्लॉक क्रिएट करते हैं, Python में कर्ली ब्रेसेस का यूज़ नहीं करते। अच्छा, रेज indentation एरर कब होगा? अब यहाँ पे देखें ये प्रॉपर indentation नहीं है, इसमें एक स्पेस जो है ना उसका डिफरेंस है, तो इसको आपको मैनेज करना पड़ेगा, आपको एक indentation एरर मिलेगा। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास देखें ये इतना डिस्टेंस है, आपको indentation एरर मिलेगा इस पर। अच्छा, ये एक आ, मैंने पिक्चर यहाँ पे खड़ा किया था कि indentation को समझने के लिए। अब यहाँ पे देखें, ये जो एक आ, आपके पास एक फंक्शन है, उसका नाम प्राइम है और एक पैरामीटर भी ले रहा है। अब ये कोलन लगाया, स्टार्टिंग ब्रेसेस हमने नहीं लगाई, स्टार्टिंग और एंडिंग कर्ली ब्रेसेस हम दूसरी programming में लैंग्वेज में यूज़ करते हैं, Python में इसका इस्तेमाल नहीं करते। अब कोलन लगा के आप जैसे प्रेस इंटर करेंगे तो आपको इतना डिस्टेंस रखना पड़ेगा, वन टैप का डिस्टेंस रखना पड़ेगा जो एक इक्वल होना चाहिए हर एक के लिए। अब देखिए ये इफ़ स्टार्ट हो गया। अब इफ़ के बाद आपने कोलन लगाया, उसके अंदर फिर ब्लॉक दूसरा क्रिएट कर रहे हैं, फिर दूसरा ब्लॉक क्रिएट कर रहे हैं, तो फिर दूसरे के लिए एक आप दोबारा एक वन टैप देना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखिए ये फॉर लूप के इसी लाइन पर आ जाए, तीसरी लाइन के एंड पे एक और कोलन है। अब इसका मतलब यह है कि एक तीसरा ब्लॉक क्रिएट किया जा रहा है। तीसरे ब्लॉक के लिए आपको दोबारा वन टैप डिस्टेंस देना पड़ेगा। आप फिर मज़ीद अगर आप देखें तो तीसरा जो ब्लॉक था उसके अंदर एक और ब्लॉक है, चौथा ब्लॉक क्रिएट कर रहे हैं, तो उसके अंदर फिर आपको मज़ीद एक वन टैप डिस्टेंस देना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखें इसके अंदर दो स्टेटमेंट हैं, एक प्रिंट स्टेटमेंट है, दूसरा ब्रेक स्टेटमेंट है। आप इसका indentation देख सकते हैं। ये एक ब्लॉक था ना, एक ब्लॉक के अंदर इन्होंने प्रॉपर इंडेंट किया। उसी जो इफ़ हमारे पास है, एक चौथा ब्लॉक है, उसका पार्ट दूसरा एल्स है। अब देखें ये जो हमारे पास तीसरा ब्लॉक था इसमें दो चीज़ें हैं, एक इफ़ है और दूसरा एल्स है। इसका इसने प्रॉपर इंडेंट किया, तो इसलिए अब एल्स के अंदर अगर आप देखें तो एक अलहदा दूसरा ब्लॉक है, कोलन के बाद एक दूसरा ब्लॉक क्रिएट किया जा रहा है और इसको भी इसने प्रॉपर तरीके से मैनेज किया है। अच्छा, ये जो हमारे पास एल्स पार्ट है, ये जो एल्स पार्ट है ये दूसरे ब्लॉक का एक एल्स पार्ट है, इसलिए इसको इसके नीचे रखा गया एक प्रॉपर तरीके से। अब कोलन लगा के उसके अंदर जैसे आया तो आ, क्या किया, एक स्टेटमेंट है प्रिंट स्टेटमेंट, जिसको इसने प्रॉपर एक इंडेंट किया वन टैप डिस्टेंस के साथ। और ये जो कोड है, सॉरी, ये जो कोड आपके पास है प्राइम, और ये फंक्शन को कॉल किया जा रहा है, तो ये कहाँ पे है, ये आउटसाइड द फंक्शन है। अब जैसे अब यहाँ पे देखें कि ये जो कोलन है ये स्टार्ट कर रहा है एक ब्लॉक, फंक्शन के लिए ब्लॉक। अब जो चीज़ इसके अंदर आएगी, जो चीज़ यहाँ पे आएगी, इसी लाइन पे आएगी, तो वो एक फंक्शन का हिस्सा होगा। इससे पीछे आएगी, बाहर आएगी, तो वो फंक्शन के आउटसाइड हो जाएगा। तो ये एक तरीक़ाकार होता है आपको एक ब्लॉक मैनेज करने का। अच्छा, दूसरी ये भी एग्जांपल है सेम इसी तरह है, लेकिन इसमें देखें एक एरर आपको नज़र आएगा। अब एक ब्लॉक के अंदर आपने इतना डिस्टेंस दे दिया दे दिया तो इसमें कोई एरर नहीं होगा, लेकिन जब दूसरी स्टेटमेंट लिखेंगे वो भी इसके नीचे प्रॉपर तरीके से लिखेंगे। अब यहाँ पे देखें यहाँ तक ये ठीक है, लेकिन यहाँ पे देखें एक ब्लॉक के अंदर, ये देखें ये, ये दूसरा ब्लॉक है और ये दूसरा ब्लॉक है। एक ही ब्लॉक के अंदर जो स्टेटमेंट लिखेंगे उनके दरमियान डिस्टेंस होना चाहिए, एक प्रॉपर डिस्टेंस, सही डिस्टेंस होना चाहिए। अब देखिए एक दूसरा ब्लॉक है, कोलन लगाया, नीचे आया और एक प्रिंट स्टेटमेंट का यूज़ किया। जब दूसरी प्रिंट स्टेटमेंट यूज़ किया तो इतना डिस्टेंस आपको देखें नज़र आ रहा है। तो इस तरीके से आपको एक indentation एरर मिलेगा। तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं, आ, आप इसमें देखें आपको इसमें एरर नज़र नहीं आएगा। देखें ये इफ़ है और ये एक ब्लॉक शुरू कर रहा है, उस ब्लॉक के अंदर एक प्रॉपर तरीके से इफ़, आ, जो स्टेटमेंट है उसका जो ब्लॉक है प्रॉपर तरीके से दो स्टेटमेंट यूज़ किए हैं। अब ये एक ब्लॉक है, ये एक दूसरा ब्लॉक है। एक ब्लॉक के अंदर जो भी स्टेटमेंट आप डालेंगे वो प्रॉपर उनका डिस्टेंस होना चाहिए। आप देखिए इसमें एक प्रॉपर डिस्टेंस डिस्टेंस रखा, इसके लिए एरर नहीं आएगा। तो ये कुछ मिसालें हैं, indentation तक हमने कवर कर लिया। अब इसको थोड़ा सा हम देख लेते हैं, उसके बाद मैं आपको तीन चार मिनट दूंगा, आप थोड़ा सा ओवरव्यू कर लेंगे। अच्छा, मैं इसके लिए यहाँ पे आता हूँ। अब सिर्फ indentation को हमने समझना है। आप फ़र्ज़ करेंगे मेरे पास एक मैं फंक्शन बना रहा हूँ, डेफ कीवर्ड यूज़ करूँगा टेस्ट के नाम से, और इसके अंदर ये जैसे मैंने कोलन लगाया अंदर आ गया। आप देख सकते हैं वन टैब का डिस्टेंस खुद ब खुद इसने दे दिया। अब यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्रिंट हेल हाई, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ प्रिंट, थोड़ा सा डिस्टेंस दिया है। एक देखें, आप देखें बराबर नहीं है, एक ब्लॉक के अंदर जो मैं स्टेटमेंट दे रहा हूँ बराबर नहीं है। अब एरर कौन सा आता है, देखिए indentation एरर आ रहा है। अब जैसे मैं इनको प्रॉपर रखूँगा, एक ही लाइन पर रखूँगा, तो अब ये एरर नहीं आएगा। अब मज़ीद अगर कोई तीसरी स्टेटमेंट है वो भी मैं यहाँ पे लगा सकता हूँ। अब अगर मैं कोई ऐसी चीज़ फ़र्ज़ करें लिखना चाहता हूँ आउटसाइड दी फंक्शन, फ़र्ज़ करें यहाँ पे, अब ये जो लाइन होगी, ये जो लाइन होगी लास्ट वाली, ये इन साइड नहीं आएगी, ये आउटसाइड दी फंक्शन आएगी। अब जो कुछ भी आपने लिखना है फंक्शन के अगर अंदर लिखना है तो आपने वन टैब का डिस्टेंस देना है, जो भी प्रॉपर डिस्टेंस आपने रखा हुआ है उसी के मुताबिक आपने स्टेटमेंट देनी है, तो वो आपका एक ब्लॉक कहलाएगा, वो एक फंक्शन की स्टेटमेंट कहलाएंगी। अगर फंक्शन के बाद लिखना चाहते हैं तो स्टार्ट पे आ जाएं, तो ये फंक्शन से बाहर निकल आएंगे। तो इस तरीके से आप ब्लॉक क्रिएट कर सकते हैं Python के अंदर यूजिंग indentation. तो इफ़ की अगर हम बात करें कि इफ़ हमारे पास अगर ट्रू है और प्रिंट कोई चीज़ लिख दें, इस तरीके से आप कोई और लिख दें, इस तरह से ही काम करेगा। आप जैसे आप आउटसाइड आना चाहते हैं तो स्टार्ट में आ जाएं। अगर जैसे आपने फ़र्ज़ करें एक इम्प्रॉपर तरीके से डिस्टेंस दिया, इक्वली नहीं दिया, तो आपको एरर नज़र आएगा। देखें रेड लाइन अभी से शो कर रहा है। तो ये होता है हमारे पास indentation. तो इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। Indentation का ख़ास क्या, indentation का मतलब ये होता है कि एक इक्वल डिस्टेंस आपने देना होता है स्टेटमेंट के दरमियान।
तो ये हमारे पास है, वेरिएबल है हमारे पास, रूल्स हैं, डिक्लेरेशन है, इनिशियलाइजेशन है और expression, undefined variable, types of variable, ये कुछ हमारे पास टॉपिक रहते हैं। आ, अभी टाइम को देखेंगे। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कल वाले जो प्रॉब्लम्स थे उनका आपने क्या किया, उनको हल किया या नहीं किया, जो इनपुट से रिलेटेड थे, एक्सरसाइजें थी। मेरी आवाज़ आ रही है कि कल वाले जो चलें आप ट्राई कर लेना, आ, कोशिश किया करें कि आप लाइव क्लियर कर लिया करें ना, या आपके पास सॉफ्टवेयर है तो आप खुद कर लिया करें, क्योंकि यहाँ पे कभी इशू आ जाता है सॉफ्टवेयर का तो सारी रिकॉर्डिंग वो हो जाती है। अगर आप भी कर रहे होंगे तो हो सकता है कि आप का सही तरीके से काम करें और यहाँ पे कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो आप ट्राई किया करें। बहरहाल देख लें, इजी प्रॉब्लम थे, कोई इशू होगा तो उसको हम फिक्स कर लेंगे। जी जी, स्क्रीन रिकॉर्डिंग है ये, ये कैमटासिया स्टूडियो है, कैमटासिया। जी जी। अच्छा, ये जो सॉफ्टवेयर है आपको ऐसे इजी तरीके से नहीं मिलेगा, मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, मेरे पास गूगल ड्राइव में है तो आप वहीं से डाउनलोड कर लेना, तो वो लाइसेंस भी इसके साथ होगा। अच्छा, एक मिनट मुझे दे दें, दो मिनट दे दें, मैं भी आता हूँ, फिर इस मज़ीद देखते हैं। हेलो, ठीक है, स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा, इसमें वेरिएबल पे थे। अच्छा, इसमें जो वेरिएबल होता है हमारे पास, असल में आ, ये एक मेमोरी लोकेशन होती है। मेमोरी लोकेशन का मतलब ये होता है कि फ़र्ज़ करें हमारे पास एक कंप्यूटर की मेमोरी है, कंप्यूटर की मेमोरी है और हम एक वेरिएबल बनाना चाहते हैं। वेरिएबल जब हम बनाएंगे तो समझ ये जाएं कि मेमोरी से हमें कुछ पार्ट दिया जाएगा, मेमोरी से हमें एक ब्लॉक दिया जाएगा जिसमें हम क्या कर सकते हैं, अपना डेटा को स्टोर कर सकते हैं। तो ये होता है वेरिएबल। वेरिएबल असल में एक मेमोरी लोकेशन होती है। Variable may change during the program execution. Variable नाम से भी ज़ाहिर है वेरिएशन, जिसमें तब्दीलियाँ हों। तो दूसरी चीज़ हमारे पास होती है कांस्टेंट।
एक चीज़ होती है वेरिएबल और दूसरी चीज़ होती है कांस्टेंट। जो एक हमारे पास कांस्टेंट होता है उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती, जो आपके पास वेरिएबल होता है उसकी वैल्यू चेंज होती रहती है। जो वेरिएबल होता है उसकी वैल्यू चेंज होती रहती है, जो हमारे पास एक कांस्टेंट होता है उसकी वैल्यू चेंज नहीं होती। कुछ कुछ मज़ीद भी बातें हैं वेरिएबल के बारे में। Variable is a container like thing जिसमें हम डेटा स्टोर करते हैं। दूसरा वेरिएबल जो होता है हमारे पास एक आइडेंटिफायर कर आइडेंटिफायर के तौर पे काम करता है। और दूसरा यह है कि इसमें डिक्लेयर किया जाता है और दूसरा डिक्लेरेशन के बाद इनिशियलाइज़ किया जाता है। डिक्लेयर का मतलब ये होता है कि आपने वेरिएबल का नाम लिखना होता है और इनिशियलाइज़ का मतलब ये होता है कि उसको वैल्यू देनी पड़ती है। फ़र्ज़ करें ए है और ये टू है, ए है टू, टू उसकी वैल्यू हो गई है ए वेरिएबल की। अब इस केस में हमारे पास जो वेरिएबल है वो ए है, उसकी जो वैल्यू है वो टू है। अब ये हमारे पास होता है। असल में जो सी प्लस प्लस होती है उसमें हम वेरिएबल को जो डिक्लेयर करते हैं इस तरीके से करते हैं, वेरिएबल की data type, data type variable और वेरिएबल का नाम, ये होता है डिक्लेरेशन। लेकिन Python में ऐसा हम नहीं करते, एक ही लाइन पे हम डिक्लेयर भी कर लेते हैं और इनिशियलाइज भी कर लेते हैं। लेकिन सी प्लस प्लस में ये डिक्लेरेशन हो गई और जब हम उसको वैल्यू देते हैं तो ये इनिशियलाइज हो गया। लेकिन जो Python होता है उसमें अलग अलग हम नहीं करते, एक ही लाइन पे हम डिक्लेयर भी कर लेते हैं और इनिशियलाइज भी कर लेते हैं। अच्छा, इसकी एग्जांपल दी तो ये हमारे पास एक ए वेरिएबल है और उसकी जो वैल्यू है वो 12 है और दरमियान में आपको असाइनमेंट ऑपरेटर लगाना पड़ेगा और वेरिएबल जो होता है वो आपके लेफ़्ट साइड पे होता है, जो वैल्यू होती है वो राइट साइड पे होती है। अच्छा, ये भी इस तरह हो गया, ये फ्लोट टाइप की वैल्यू पड़ी है और ये जो है ये स्ट्रिंग टाइप की वैल्यू पड़ी है नेम के वेरिएबल में। अब इस तरीके से हम नेम को जैसे प्रिंट करेंगे तो नेम की वैल्यू जो है फैसल ज़मीर ये डिस्प्ले होगा। तो ये हमारे पास होता है वेरिएबल। अब वेरिएबल जो नाम होता है वेरिएबल का वो यूज़र डिफाइंड होता है। वेरिएबल का कोई भी नाम हो सकता है, लेकिन इसमें कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, उनको फॉलो करना पड़ता है। यानी कि वेरिएबल का जो नाम होता है आ, कुछ रूल्स की बेस पे होता है, आपको रूल्स का फॉलो करना पड़ता है। अब वो कौन से रूल्स हैं उनको हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए ये बी की वैल्यू डिस्प्ले करेगा और ये ए की वैल्यू को डिस्प्ले करेगा। अब इसमें देखें कौन से रूल्स हैं जिनका हमें ख्याल करना पड़ता है जब हम वेरिएबल को डिक्लेयर करें। तो पहला पहला उसमें यह है कि no space between two word. First करें आपका जो वेरिएबल है वो है फर्स्ट नेम। अब यहाँ पे देखें इसके दरमियान में एक स्पेस आ रहा है, इसका मतलब यह है कि ये जो वेरिएबल होगा ये इनवैलिड होगा। इसको वैलिड बनाने के लिए हमें ये जो स्पेस है ये ख़त्म करना पड़ेगा। फर्स्ट फर्स्ट एक तो ये तरीक़ाकार है कि कैमल केस यूज़ करें। दूसरा इसमें तरीक़ाकार ये होता है फर्स्ट और अंडरस्टैंड का, सॉरी ये जो अंडरस्कोर होता है वो आप सिंबल यूज़ करें तो ये दोनों आप वैलिड बन जाएंगे। अब इसमें देखें, इसमें कोई स्पेस नहीं है, दो वर्ड के दरमियान स्पेस नहीं है। अब इसी तरीके से ये काम करेगा। अब दूसरा ये कि नो स्पेशल करेक्टर एक्सेप्ट, ये जो अंडरस्कोर है ये यूज़ कर सकते हैं अपने वेरिएबल में, जिस तरह मैंने यूज़ किया। लेकिन जो दूसरे होते हैं dollar sign, slash, quotation, dot, hyphen, इनका आप इस्तेमाल नहीं कर सकते। ओनली सिर्फ आप जो अंडरस्कोर होता है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं अपने वेरिएबल में, और स्पेस नहीं होगी आपके वेरिएबल के अंदर, वाइट स्पेस का इस्तेमाल नहीं कर सकते। तीसरा रूल ये है कि जो वेरिएबल होगा उसमें अल्फ़ा भी हो सकते हैं, means A B C lower हो या अपर हो हो सकते हैं, और दूसरा न्यूमेरिक नंबर भी हो सकते हैं, यानी कि हमारा एक वेरिएबल है उसका नाम है वैल वन टू थ्री, तो ये वैलिड है। अच्छा, और इसमें क्या है, इसमें no reserve word, reserve word का इस्तेमाल आप नहीं कर सकते। रिजर्व वर्ड एक स्पेशल वर्ड्स होते हैं जिनका अपना एक ख़ास मकसद होता है। Python के अंदर कुछ वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है, जिस तरह प्रिंट है, आपको पता है प्रिंट किस लिए इस्तेमाल होता है, और इस तरह इफ़ है, ये भी एक ख़ास मकसद के लिए ये लफ्ज़ यूज़ होता है Python के अंदर, यानी कि किसी कंडीशन को चेक करने के लिए। तो इस किस्म के जो नाम होते हैं Python के अंदर उनको आप वेरिएबल नहीं बना सकते। अच्छा, may be use of number in variable, variable जो होगा उसमें नंबर आप यूज़ कर सकते हैं जिस तरह मैंने किया, लेकिन एक बात आपने ख्याल रखनी है कि नंबर आपका बिगिनिंग पॉइंट पर नहीं होगा, यानी कि शुरू में नंबर नहीं होगा, कहीं पे भी हो सकता है लेकिन शुरू में नहीं होगा। ये जो वेरिएबल आपका बनेगा ये इनवैलिड कहलाएगा। और दूसरा यह कि सेंसिटिविटी इसमें पाई जाती है। फर्ज करें एक वेरिएबल है आपने बनाया, एक वेरिएबल आपने बनाया, एक मिनट, ये मेरे पेन का इशू है, चल रहा है थोड़ा बहुत, इसको देखना पड़ेगा। ये वेरिएबल, इसकी वैल्यू हमारे पास है, फर्ज करें थ्री है, दूसरा ए वेरिएबल है, अब इसमें देखें इसकी वैल्यू फोर है। अब देखें ये कोई और वेरिएबल है और उसकी वैल्यू है, ये कोई और वेरिएबल है, ये दो डिफरेंट वेरिएबल हैं, सेम वेरिएबल नहीं है, क्योंकि इसमें सेंसिटिविटी पाई जाती है। तो इस चीज़ का आपने ख्याल रखना होता है। अच्छा, डिक्लेरेशन एंड इनिशियलाइजेशन के बारे में आपको बता दिया कि जब हम वेरिएबल लिखते हैं, वेरिएबल का नाम सेलेक्ट करते हैं according to rules and regulations, Python के अंदर उसको डिक्लेरेशन कहते हैं, और जब हम उसको वैल्यू देते हैं तो इसको इनिशियलाइजेशन कहते हैं। अब ये डिक्लेरेशन होती है when we write a name of variable according to rules and regulation without providing a value, तो उसको हम कहते हैं डिक्लेरेशन ऑफ वेरिएबल। ये एक जनरल डेफिनेशन है।
अच्छा, इनिशियलाइजेशन क्या होती है? After declaration you need to provide a value to declare variable. उस वेरिएबल को हमने वैल्यू देनी पड़ती है। अब assigning a value to variable, जब हम वेरिएबल को वैल्यू देते हैं उसको इनिशियलाइजेशन कहते हैं। लेकिन Python में हम क्या करते हैं, we did not need to declare a variable separately, अलग से हम उसको डिक्लेयर नहीं करते। At the time of declaration we provide value to that variable. अब जिस तरह सी प्लस प्लस में होता है, अगर आपने सी प्लस प्लस पढ़ी है तो उसमें ये होता है, डेटा टाइप का नाम होता है, वेरिएबल का नेम होता है, तो ये डिक्लेरेशन हो गई। उसके बाद हम उसको वैल्यू देते हैं, ये उसकी इनिशियलाइजेशन हो गई। ये दो स्टेप पे काम ख़त्म होता है, लेकिन Python में एक ही लाइन पे हमने करना होता है, यानी कि a is equal to two, तो ये Python में होता है, डिक्लेयर भी हो गया और इनिशियलाइज भी हो गया। डिक्लेरेशन इनिशियलाइजेशन इनके एग्जांपल है। इसका मतलब ये है कि ये डिक्लेरेशन है, ये इनिशियलाइजेशन है सी प्लस प्लस में, लेकिन Python में हम कैसे करते हैं, एक ही लाइन पे हम ये काम कर देते हैं, तो ये एक फ़र्क है। अच्छा, एक्सप्रेशन क्या चीज़ होती है? ये जनरल एक चीज़ होती है। फ़र्ज़ करें हमारे पास है ए प्लस बी, आज जो हम पढ़ रहे हैं वो जनरल चीज़ें पढ़ रहे हैं, जो मेन मेन चीज़ें हैं, जैसा indentation के बारे में पढ़ा, प्रोग्राम स्टेटमेंट क्या चीज़ें होती है, टर्मिनेशन, सेपरेशन, इन चीज़ों के बारे में पढ़ा। तो इसी तरह हम एक्सप्रेशन को भी देख लेते हैं कि ये क्या चीज़ होती है। अब देखें ये हमारे पास है ए है, बी है, ए और बी को हम कहते हैं, ए और बी को हम कहते हैं ऑपरेंड कहते हैं, जिन पे ऑपरेशंस परफॉर्म किया जा रहा होता है। जो ये सिंबल है इसे हम कहते हैं ऑपरेशन कहते हैं, ऑपरेशन कहते हैं, या इसे हम ऑपरेटर कहते हैं, ऑपरेटर कहते हैं, या ऑप कोड भी इसे कहा जाता है। अब देखें ये हमारे पास ऑपरेशन है। ऑपरेशन से ये मुराद होता है कि कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है, एडिशन है, सब्ट्रैक्शन है, लेस देन है, ग्रेटर देन है, एंड है, आर नॉट, कौन सा ऑपरेटर है। तो कहाँ पे ऑपरेशंस परफॉर्म किया जाता है, ऑपरेंड पे किया जाता है। ये हमारे पास ऑपरेंड हो गए और जो दरमियान में एक सिंबल है इसे हम ऑपरेटर कहते हैं। अब collection of operand and operator को हम कहते हैं, ये होती है हमारी एक्सप्रेशन। इस कंप्लीट ए प्लस बी को हम कहेंगे ये हमारे पास एक्सप्रेशन होती है। अब एक्सप्रेशन हमारे पास ऐसी भी हो सकती है, A is greater than B, ये भी हमारे पास एक एक्सप्रेशन है क्योंकि इसमें ए और बी ऑपरेंड हैं और जो ग्रेटर देन सिंबल है ये एक ऑपरेटर है या आप, आप, आप कोड भी इसे आप कह सकते हैं। तो इस तरीके से ये एक एक्सप्रेशन बन जाएगी। अच्छा, operand is a symbol that perform an operation. Operand is a thing or may be variable or constant on which operation is perform. आप ये देखें ए प्लस बी भी हो सकता है, टू प्लस थ्री भी हो सकता है। यहाँ पे वैल्यू लिखी, यहाँ पे वेरिएबल लिखा हमने। कोई कांस्टेंट भी हो सकता है, कोई वेरिएबल भी हो सकता है। तो ये A plus B twenty minus ten, तो ये इसकी एग्जाम्पल है। अनडिफाइंड वेरिएबल कौन सा होता है? ऐसा वेरिएबल जिसको हम प्रिंट करने की कोशिश करते हैं लेकिन उसको हमने डिक्लेयर नहीं किया होता। फर्स्ट करें कि ये हमारे पास ए वेरिएबल है, उसकी वैल्यू थ्री है और मैं प्रिंट करता हूँ मैं प्रिंट करता हूँ यहाँ पे बी, अब मुझे एक एरर मिलेगा। वो जो एरर होगा वो होगा अनडिफाइंड वेरिएबल, कि बी नाम का वेरिएबल मैंने बनाया ही नहीं है, मैंने ए नाम का वेरिएबल बनाया। तो इस केस में आपको अनडिफाइंड वेरिएबल के नाम का एक एरर मिलेगा, तो इसको कहते हैं अनडिफाइंड वेरिएबल। अब इस केस में क्या है कि मैं क्या कर रहा हूँ, ए को प्रिंट कर रहा हूँ, हालांकि ए को मैंने डिफाइन भी नहीं किया, उसको वैल्यू भी नहीं दी है। बी है हमारे पास है, अब ये आपको वैल्यू रिटर्न करेगा। और उसके बाद types of variable, there are two types of variable इसमें होते हैं। ग्लोबल वेरिएबल होता है, लोकल वेरिएबल होता है। इसके बारे हम पढ़ेंगे, थोड़ा सा मज़ीद आगे आ जाएं क्योंकि हमें इसके लिए फंक्शन बनाना पड़ेगा, लूप बनानी पड़ेगी, uh, क्योंकि जो ग्लोबल होता है ये किसी ब्लॉक के बाहर बनाया जाता है, जो लोकल होता है ये किसी ब्लॉक के अंदर बनाया जाता है। यानी कि आपके पास लूप हो गई, आपके पास फंक्शन हो गया। तो मुझे याद दिलाना, इसको हम आ, जब हम एडवांस टॉपिक पढ़ेंगे, यानी कि फंक्शन के बारे पढ़ेंगे, लूप के बारे पढ़ेंगे, तो वहाँ पे इसको हम समझ लेंगे। तो अभी हम थोड़ा सा मज़ीद प्रैक्टिकल देख लेते हैं, जो अभी थ्योरी हमने देखी, थोड़ा सा प्रैक्टिकल हम इसका देख लेते हैं। तो हमारी रिकॉर्डिंग हो रही है, इंशाल्लाह हो जाएगी। अच्छा, इसमें first of all variable variable के बारे में बता दिया आपको कि ये हमारे पास डिक्लेरेशन और इनिशियलाइजेशन है। अब इसके हम ऐसा नहीं करेंगे इंट हमारे पास ए है, ये हम Python में ऐसा नहीं करते, डिक्लेयर भी कर लेते हैं और इनिशियलाइज भी कर लेते हैं एक ही लाइन पे। अच्छा, इसको हम प्रिंट कर सकते हैं ए को, तो ए की वैल्यू डिस्प्ले होगी यहाँ पे टेन शो हो रहा है। अगर मैं यहाँ पे बी करता हूँ, क्योंकि बी को मैंने अभी डिफाइन भी नहीं किया, तो क्या एरर मिलता है, इज़ नॉट डिफाइंड, यानी कि ये डिफाइन नहीं है, नेम एरर, यानी कि आपने गलत नाम दिया है। तो क्या करना पड़ता है, आ, वही वेरिएबल का नाम लिखना पड़ता है। तो बहरहाल ये हमारे पास डिफाइन नहीं है, ये एरर आपको मिलेगा। अच्छा, और इसमें क्या हमने पढ़ा, रूल्स एंड रेगुलेशंस के बारे में पढ़ा। फर्स्ट के हमारे पास है वेरिएबल का नाम है वन टू थ्री वैल, लेकिन आप देख सकते हैं कि आपको एरर मिलेगा, ये एरर शो कर रहा है क्योंकि आपका वेरिएबल जो है वो गलत है। वेरिएबल के स्टार्टिंग में कोई नंबर नहीं दे सकते, बिटवीन दे सकते हैं, कहीं पे भी दे सकते हैं, लेकिन आप स्टार्टिंग में नहीं दे सकते, एंडिंग में दे सकते हैं। तो ये हमारे पास एक वेरिएबल होता है। दूसरा ये है कि फ़र्ज़ करें फर्स्ट नेम, वेरिएबल के दरमियान में आप कोई स्पेस नहीं दे सकते, लेकिन यहाँ पे तो स्पेस है। स्पेस ख़त्म करने के लिए आप या तो कैमल केस यूज़ कर सकते हैं या आप अंडरस्कोर यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपका जो वो होगा, एक स्पेस होगा दो वर्ड के दरमियान, वो ख़त्म हो जाएगा। तो ये चीज़ आपने ख्याल करनी होती है, ये रूल्स रेगुलेशंस होते हैं। दूसरा, रिजर्व वर्ड का इस्तेमाल नहीं कर सकते, जिस तरह इफ़ है, एक रिजर्व वर्ड है तो आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो ये कुछ रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं जो हमने शेयर कर दिए है। दूसरा, ये हमारे पास एक प्रिंट ए प्लस बी, इसको एक्सप्रेशन कहते हैं, यानी कि ए की वैल्यू और बी की वैल्यू को हम ऐड करना चाहते हैं। अब ए की वैल्यू हमारे पास होगी टेन और बी की वैल्यू हमारे पास है फ़र्ज़ करें ट्वेंटी, तो इसका रिज़ल्ट आपको शो करेगा थर्टी, आंसर आपको शो करेगा। तो ये है आपके पास, ठीक हो गया। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो हमने देखनी थी। अच्छा, लोकल और ग्लोबल के बारे ये थोड़ा सा देख लें। अब ये हमारे पास है फंक्शन, टेस्ट के नाम का फंक्शन है। फंक्शन के बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। अब ये एक वेरिएबल है, फ़र्ज़ करें एक्स है और टेन, और मैं कर रहा हूँ प्रिंट एक्स। अब इस केस में जो हमारे पास एक्स वेरिएबल है ये लोकल वेरिएबल है, क्योंकि इसको ब्लॉक के अंदर बनाया गया है। कोलन के बाद जब स्टेटमेंट हम बनाते हैं और एक प्रॉपर हम उनको डिस्टेंस में रखते हैं तो वो एक ब्लॉक होता है। अब जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रिंट, मैं फंक्शन कॉल करता हूँ टेस्ट। फंक्शन को कॉल कैसे किया जाता है, फंक्शन क्या होता है, फंक्शन कैसे बनाया जाता है, ये हम बाद में पढ़ेंगे। मैं सिर्फ समझा रहा हूँ कि ये जो लोकल होता है ग्लोबल होता है वेरिएबल, इसमें क्या फ़र्क होता है। देखिए टेन आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है। अब भी हम मैं यहाँ पे करता हूँ प्रिंट एक्स, फंक्शन के बाहर आके मैंने किया प्रिंट एक्स। देखिए ये कह रहा है कि डिफाइन नहीं है, हालांकि डिफाइन तो है, लेकिन कहाँ पे डिफाइन है, फंक्शन के अंदर डिफाइन है। तो ये जो एक्स होगा ये लोकल वेरिएबल है, लेकिन ये जो जिस तरह ए है बी है ये ग्लोबल वेरिएबल है। ऐसा फंक्शन जब हम फंक्शन के अंदर बनाएं या किसी और ब्लॉक के अंदर बनाएं तो वो लोकल वेरिएबल होगा, उसको एक्सेस बाहर से नहीं कर सकेंगे, अंदर से कर सकेंगे। इसका इस्तेमाल सिर्फ वहीं कर सकेंगे जहाँ पे इसको हमने डिफाइन किया। लेकिन जिस तरह ए बी है इनको कहीं पे भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं क्योंकि ये आउटसाइड दी ब्लॉक है। तो ये फ़र्क होता है लोकल और ग्लोबल। मज़ीद भी हम इनको देख लेंगे जब हम दूसरी चीज़ें पढ़ेंगे, जिस तरह फंक्शन है, इफ़ स्टेटमेंट है और loops वगैरह हैं, जब ये पढ़ेंगे तो साथ में इनको भी हम टच कर लेंगे। तो ये चीज़ है, इसमें हमने पढ़ दिया कुछ। मेरे ख्याल से तकरीबन हमारी जो आउटलाइन थी वो कवर हो गई हैं। टाइम भी हमारा तकरीबन कंप्लीट है। और इसमें आप कोई क्वेश्चन आपका है, कोई बात है तो आप शेयर कर सकते हैं, मैं अभी आपके साथ बैठा हूँ। ठीक, अच्छा चलो सही है, ठीक है। देखें जो हमारे पास लोकल वेरिएबल होता है, जो लोकल वेरिएबल होता है हमारे पास, उसको हम क्या करते हैं, जब हमारे पास एक ब्लॉक होता है, ब्लॉक का मतलब यह है कि जब हम फंक्शन बनाते हैं, आ, कोई हम लूप क्रिएट करते हैं, फॉर लूप हो, वाइल लूप हो हमारे पास, या कोई आपके पास क्या होता है इफ़ स्टेटमेंट हो या एल्स पार्ट हो या एलिफ हो। अब उस केस में जो एक ब्लॉक बनता है, जब ब्लॉक के अंदर हम कोई फंक्शन डिफाइन करेंगे, सॉरी हम वेरिएबल डिफाइन करेंगे, तो वो हमारे पास होगा लोकल वेरिएबल। लोकल वेरिएबल को लोकल ब्लॉक के अंदर ही एग्जीक्यूट किया जा सकता है या वहीं से उसको एक्सेस किया जा सकता है। अब ये देखें, ये जो एक्स है ये फंक्शन के अंदर इसको डिफाइन किया गया। अब हम इसको यूज़ भी फंक्शन के अंदर से करेंगे, यानी कि यहीं से एक्सेस कर सकता हूँ, एक्स को यहीं से एक्सेस कर सकता हूँ, बाहर से नहीं कर सकता, क्योंकि ये जो एक्स है ये लोकल वेरिएबल है। लोकल वेरिएबल की एक्सेस लोकल उसी ब्लॉक ही में की जाएगी जहाँ से उसको क्रिएट किया गया है, जहाँ से उसको डिफाइन किया गया है। अभी मैं इसको रन करता हूँ तो ये टेन शो हो रहा है, ये जो टेन है ये इस एक्स का है। अभी मैं यहाँ से इसको कट करके अगर बाहर से ट्राई करूँ एक्स की, तो ये क्या देगा, एरर देगा। ये हमें एक एरर देगा कि ये नेम एरर, ये एक्स डिफाइन नहीं है। हालांकि डिफाइन है लेकिन ये कह रहे हैं डिफाइन नहीं है। क्यों डिफाइन नहीं है? कि ये जो हमारे पास एक प्रिंट स्टेटमेंट है ये फंक्शन से बाहर लिखी हुई है। अब फंक्शन के बाहर कोई ऐसा एक्स नाम का वेरिएबल नहीं है। फर्ज करें कि ये मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एक्स की वैल्यू वन हंड्रेड। अब ये जो होगा, अब देखना 100 शो कर रहा है। अब 10 भी है एक्स की वैल्यू और 100 भी है, लेकिन ये 100 शो कर रहा है क्योंकि ये जो स्टेटमेंट है ये फंक्शन के बाहर लिखी हुई है। अगर मैं यहाँ पे लिखूँ प्रिंट और एक्स, अभी क्या क्या डिस्प्ले होगा, अभी दोनों डिस्प्ले होंगी। अब पहले पहले फंक्शन कॉल होगा ना, पहले पहले फंक्शन कॉल होगा तो फंक्शन के अंदर वाली स्टेटमेंट चलेंगी, यानी टेन डिस्प्ले होगा फिर वन हंड्रेड डिस्प्ले होगा। अभी देखें पहले टेन डिस्प्ले हो रहा है फंक्शन वाला, फिर फंक्शन के बाद वाला जो प्रिंट स्टेटमेंट है और जो एक्स लिखा गया है फंक्शन के बाहर वो कॉल हो रहा है। अच्छा, एक और चीज़ भी है, जिस तरह ए है बी है, ये भी वेरिएबल है ना, ये हमारे पास ग्लोबल वेरिएबल है, इनको कहीं पे भी यूज़ किया जा सकता है। फर्स्ट करें प्रिंट ए, एक वैल्यू कौन सी है, टेन है। अभी इसको ट्राई कर लेते हैं। देखें टेन टेन दो बार है, ये जो टेन आ रहा है ये ए की वैल्यू को शो कर रहा है, ये जो टेन है ये एक्स की वैल्यू को शो कर रहा है, ये जो वन हंड्रेड है ये एक्स की वैल्यू जो फंक्शन के बाहर बनाई गई है इस प्रिंट स्टेटमेंट की वजह से शो हो रही है। तो ये एक फ़र्क होता है ग्लोबल और लोकल के बारे में। आपको मेरे ख्याल इसकी समझ आ चुकी होगी। अब कोई भी ब्लॉक होगा उसका काम एक ही होगा, चाहे वो लूप हो या if else हो।